हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज का जो टॉपिक है three phase reverse forward switch manual. तो आप देख सकते हैं ये है एफ एक्स की 32 एम्पियर का reverse forward switch है, एल टी कंट्रोल switch. और जो है देखिए एफ एक्स की ये आपको जो है लीवर मिल जाएगी रिवर्स फॉरवर्ड के लिए, ठीक है। तो आप जैसे इस तरफ दोगी तो रिवर्स में, मिडिल में ऑफ और ये फॉरवर्ड में जाएगी, ठीक है दोस्तों। और मिडिल में कर लेते हैं ये ऑफ में। तो दोस्तों जो मेरे चैनल में नए हैं तो पहले सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में जो बेल का घंटी दिख रहा है उसको ऑन कर लीजिए, ताकि जैसे मैं वीडियो डालूँ आपका फ़ोन में नोटिफिकेशन तुरंत पहुंच जाए। तो दोस्तों तो चलिए इसको डिटेल्स में आपको बताते हैं। पहले आपको इसका कनेक्शन कहाँ कहाँ होगा वो दिखाएंगे। तो इसको ओपन कर लेते हैं। तो दोस्तों मैंने इसको ओपन कर लिया है, देख सकते हैं। आ, जो देखिए तो आपको दिखाऊंगा कहाँ कहाँ कनेक्शन करना है। ये जो पॉइंट है आप देख सकते हैं, ये शॉर्ट लिंक लगा हुआ है, यहाँ पे एक पॉइंट मिल जाएगा। और आप देखिए इधर में जो शॉर्ट लिंक लगा है यहाँ पे भी पॉइंट मिल जाएगा। और ऊपर में जो तीन देख रहे हैं आप टर्मिनल, ये है मोटर की, ठीक है। तो पूरा डिटेल्स में बताएंगे, वीडियो को देखते रहिए, स्किप मत कीजिए, क्योंकि स्किप कर जाएंगे तो मिस भी कर जाएंगे। तो पूरा वीडियो को बारीकी से देखिए। तो दोस्तों जो थ्री फेज है वो आप कहाँ पे दो देंगे, तो चलिए दिखा देते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे जो शॉर्ट लिंक है यहाँ पे आर लिखा है, इसमें आप आर फेज दे दीजिए। और यहाँ पे देखिए जो एस लिखा है, ठीक है, इसमें आप वाई फेज डालिए। यहाँ पे आर दिया और यहाँ पे वाई दिया। और जो यहाँ पे देख रहे हैं शॉर्ट लिंक और एक है, यहाँ पे आप बी फेज लगा दीजिए, ठीक है। और यहाँ से तीन टर्मिनल से आप मोटर का कनेक्शन कर दीजिए। अभी आपको दिखाएंगे ये कैसे काम करता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये जो पॉइंट है, देखिए ये जो कनेक्टिंग पॉइंट है अभी ओपन है, देखिए सब ओपन है, ठीक है। तो जैसे मैं इसको लीवर को रिवर्स में दूंगी तो अब गौर से देखिए, जैसे मैं इसको रिवर्स में दूंगी तो देखिए इस पॉइंट में आ गया, इस पॉइंट में आ गया और जो इस पॉइंट में आ गया, ठीक है। तो अभी क्या हो रहा है, यहाँ पे आप आर फेज लगाया था तो आर फेज आ गया है यहाँ पे इन टर्मिनल पे, ठीक है। और जो देखिए यहाँ पे जो वाई फेज लगाया था, वाई फेज आ गया इधर पे, और जो बी फेज यहाँ पे लगाया था तो बीच में आ गया बी फेज। तो क्या हुआ, आर वाई बी, ठीक है। तो यहाँ पे मिडिल में बी फेज आ गया। तो इसको ऑफ कर लूँगी मैं। तो देखिए जैसे ऑफ करोगी तो कॉन्टैक्ट पूरा ओपन हो जाएगा। अभी फॉरवर्ड में दे दिया, तो फॉरवर्ड में देने से क्या हुआ देखिए, जो आर फेज ऊपर में आ रहा था वो अभी देखिए ये ओपन हो गया, अभी जो है बीच में आ गया, ठीक है। देख सकते हैं बीच में आ गया। जो वाई फेज है तो देखिए वाई फेज वाई फेज की जगह ही रह गया, और जो बी फेज था वो पूरा टॉप में आ गया। तो देखिए रेड और बी फेज की में चेंज हो रहा है। तो आपको रिवर्स फॉरवर्ड करने के लिए क्या करना पड़ेगा, कोई दोनों फेज को चेंज करना पड़ेगा। तो वही काम इधर पे हो रहा है। पहले ऊपर में रेड था, मिडिल में बी था और नीचे में येलो था। अभी हो गया ऊपर में बी फेज चला गया, मिडिल में रेड फेज आ गया और जो है येलो फेज वो ही रह गया। तो दोस्तों अभी इसको हम कनेक्शन करके आपको दिखाएंगे, तो देखते रहिए। तो दोस्तों देखिए जैसे मैंने आपको बताया था जहाँ जहाँ कनेक्शन होगा, ठीक है। तो यहाँ पे येलो और जो शॉर्टिंग था वहाँ पे ब्लू, और जो दूसरे तरफ शॉर्टिंग था वहाँ पे हम रेड फेज को लगा देंगे। ये है इनकमिंग जो थ्री फेज सप्लाई है इसका कनेक्शन, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों देख सकते हैं मेरा कनेक्शन कंप्लीट हो गया। जैसे बोला था यहाँ पे रेड फेज, ठीक है, और यहाँ पे जो है येलो फेज, और जो शॉर्ट था दूसरा वो बी फेज, और तीन टर्मिनल मोटर का चला गया, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ऐसे आपको कनेक्शन करना है तो आपका रिवर्स फॉरवर्ड बन जाएगा। तो दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।